Hello friends, welcome to my YouTube channel magical think पर आज का हमारा Zoology का न्यू टॉपिक है Snake's Biting Mechanism. hindi में इसे कहेंगे हम सर्प दंशन प्रक्रिया। स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। अब हम पॉइजनस स्नेक्स का बाइट, biting mechanism एक कॉम्प्लेक्स टाइप की प्रक्रिया है जिसमें snake के jaw bones, jaw muscles, poisonous gland, poisonous teeth आदि एक साथ एक निश्चित क्रम में कार्य करते हैं। यह सभी प्रोसेस फॉलोइंग स्टेप में कंप्लीट होती है। पहला है हमारा ओपनिंग ऑफ माउथ। जब कोई पॉइजनस snake होता है वो बाइटिंग करने से पहले अपने मुंह को खोल देता है, तब हम समझ जाते हैं कि ये काटने वाला है। बाइटिंग से पहले snake अपने माउथ को मैक्सिमम लिमिट तक ओपन करता है। मतलब जब बाइटिंग होता है तब snake मैक्सिमम मतलब जितना हो सके उतना मतलब उतना अपना मुंह ओपन करता है। जॉ की स्पेशल टाइप की डाइगेस्ट्रिक मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने पर snake अपना माउथ मैक्सिमम लिमिट तक ओपन करते हैं। इन मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने पर लोअर जॉ नीचे की ओर डाउन हो जाता है, जिसके कारण इनका माउथ कंप्लीटली ओपन हो जाता है। फिर दोबारा देखते हैं ओपनिंग ऑफ माउथ को। बाइटिंग से पहले snake अपने माउथ को मैक्सिमम लिमिट तक ओपन करते हैं। जॉ की स्पेशल टाइप की डाइगेस्ट्रिक मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने पर snake अपना माउथ मैक्सिमम लिमिट तक ओपन करते हैं। इन मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने पर लोअर जॉ नीचे की ओर डाउन हो जाता है, जिसके कारण इनका माउथ कंप्लीटली ओपन हो जाता है। दूसरा स्टेप है हमारा रोटेशन और मैक्सिला। माउथ के खुलने के बाद मैंडिबल आगे की ओर बढ़ता है, जिसके कारण स्क्वामेसल कॉमा क्वाड्रेट व मैंडिबल बोन में रोटेशन होता है। इस रोटेशन के कारण कुछ अन्य जॉ बोन्स एग्जाम्पल टेरिगॉइड आदि ऊपर की ओर मुड़ जाती है। अपर जॉ की मैक्सिला बोन के साथ पॉइजन टीथ अटैच्ड रहते हैं। यह बोन अपने एक्सिस पर 90 डिग्री रोटेट कर सकते हैं। मैक्सिला बोन के रोटेशन के कारण पॉइजनस टीथ बाहर की ओर ओपन होते हैं तथा अपने प्रे माने शिकार पर अटैक करने की मोस्ट सुटेबल कंडीशन में होते हैं। तीसरा स्टेप है हमारा closing of mouth. Poisonous teeth के बाहर की ओर निकलने के बाद जॉ की टेम्पोरल मसल्स व प्रोटेक्टर मसल्स श्रिंक्ड होती है, जिसके कारण माउथ क्लोज हो जाता है तथा पॉइजन टीथ प्रे की स्किन में निडल लाइक सिंक गड्ढा हो जाता है। मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन के कारण पॉइजन ग्लैंड पर दबाव बढ़ता है तथा इसमें प्रोड्यूस होने वाला snake पॉइजन इसकी पॉइजन डक्ट की सहायता से रिलीज होकर पॉइजन टीथ में पहुंचता। यह पॉइजन टीथ snake पॉइजन को प्रे की बॉडी में रिलीज कर देते हैं, जिससे प्रे की धीरे धीरे डेड हो जाती है। आशा करता हूँ आज का टॉपिक आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।